नमस्कार। आजकल सर्वाइकल की समस्या एक सामान्य समस्या बनती जा रही है। मोबाइलों का उपयोग हो गया, गर्दन को आगे झुकाने वाली क्रियाएँ हो गई, विपरीत कुछ कार्य गर्दन का नहीं करने का कारण भी हो गया। अब ये दर्द क्या है? ये सर्वाइकल का हमारे गर्दन के जस्ट पीछे कुछ सूजन सी आ जाती है। इस सूजन को ज़्यादा हम लोग जो है बहुत ज़्यादा टेंशन ले लेते हैं। ये सूजन इतनी टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन एक टेंशन ज़रूर है कि हमें ये जो मसल्स कमज़ोर हुई हैं उनको टाइट करना चाहिए, यानी उनमें ताकत लानी है। ताकत लाने के लिए क्या करना है, वहाँ का ब्लड सर्कुलेशन पहुँचाना और वहाँ पर गैस का प्रकोप ना हो इसके लिए प्रयास करना। गैस के प्रकोप ना हो इसके लिए मूल्य मुख्य बात जो है, एक तो हमारा जो लंच टाइम है उसको आप सुधारिए। जो हमारा लंच टाइम दो तीन बजे है उसको बारह बजे से पहले पहले कीजिए, क्योंकि अगर दोपहर में आपने भोजन दो बजे तीन बजे किया तो उसकी गैस बनेगी और वो गैस जो है वो आपको बड़ी परेशान करेगी। तो आपको पहला काम तो यही करना है। इसके साथ साथ जो खाना खाने के तुरंत बाद आपको वज्रासन में ज़रूर बैठना चाहिए और गर्म पानी का सेवन, वो आप जितना जैसे खाना खाने के तुरंत बाद आधा एक कप जो है वो गर्म पानी, गर्म यानी जो आप चाय जितनी गर्म पीते, कॉफ़ी कितनी जितनी गर्म, वो पानी जो है पीना है। अब जब चाय कॉफ़ी की बात आई है तो इसको भी कम कीजिए, जितना कम करेंगे, क्योंकि ये भी हमारे गैस बढ़ाने का बहुत बड़ा साधन है। तो ये सारी चीज़ें गैस को कम करने का उपाय हमें करना। त्रिफला का चूर्ण आप रात को ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ, या फिर भोजन से दो घंटा पहले इसबगोल का जो भूसी है वो भी आपको लेनी चाहिए, जो कि फाइबर देती है और पेट को साफ करती है। जिस दिन आप आपने गौर किया होगा, जिस दिन पेट साफ नहीं होता उस दिन यहाँ पर दर्द होता है। तो ये भी आप गौर करें और अपने जो खान पान है उसमें इस तरीके का फाइबर रखें कि पेट साफ हो जाए और उसकी वजह से ये दर्द गैस का ना बने। अब यहाँ पर कुछ क्रियाएँ, क्रियाओं के माध्यम से अगर बात करें तो ये सुबह खाली पेट और शाम को भी खाली पेट करने वाली क्रियाएँ हैं। उसमें गर्दन की एक क्रिया जो है मैं आपको बताता हूँ। गर्दन को श्वास छोड़ते हुए राइट साइड में लेकर जाएँगे। ये सामान्य शुरुआत, क्योंकि ये वार्म अप करना जरूरी होता है, तो श्वास छोड़ते हुए साइड में, श्वास भरते हुए सामने, श्वास छोड़ते हुए लेफ्ट साइड, भरते हुए सामने, छोड़ते हुए राइट साइड, भरते हुए सामने, छोड़ते हुए लेफ्ट साइड। ये सामान्य एक वार्म अप की जरूरत है, तो तीन से पांच बार इसका अभ्यास आप कर सकते हैं। अब आपको जो इसके लाभ के लिए करना है वो करना है लेफ्ट साइड में लेफ्ट हैंड को लेकर जाना और श्वास छोड़ते हुए राइट साइड जाना। यहां पर कितना आप रोक सकते हैं, ये नसें पूरी खींचेंगी इससे, और ये जो खिंचाव है ये आपको पीछे तक आराम देगा। श्वास भरते हुए सामने इस हाथ को आगे, फिर राइट हैंड जो है वो पीछे जाएगा और लेफ्ट साइड में गर्दन जाएगी। श्वास छोड़ते हुए, श्वास भरते हुए सामने, लेफ्ट हैंड पीछे राइट साइड में, श्वास छोड़ते हुए।
श्वास भरते हुए सामने, फिर राइट हैंड पीछे, छोड़ते हुए लेफ़्ट साइड, भरते हुए सामने। अब हाथ को दोनों को पीछे ले जाकर आप गर्दन को जो है वो राइट साइड सामने, लेफ़्ट साइड सामने, रिलैक्स। ऐसा तीन तीन बार आप कर सकते हैं। नंबर दो नंबर दो होगा राइट हैंड से गर्दन को पकड़िए और श्वास छोड़ते हुए राइट साइड में गर्दन को लेकर जाए। श्वास भरते हुए आप, श्वास छोड़ते हुए लेफ़्ट हैंड से हल्का हल्का, बहुत धीरे धीरे हल्का हल्का करना है गर्दन को, लेफ़्ट साइड लेकर जाएँगे। श्वास भरते हुए आप राइट हैंड से डाउन, भरते हुए आप लेफ़्ट हैंड से डाउन, भरते हुए अप। अब आपने ये पूरी नसें जो हैं खींच ली हैं इस साइड में भी और इस साइड में भी। अब एक बहुत सुंदर क्रिया जो इस वार्म अप के बाद में काम आती है, शुरू शुरू में तीन तीन बार ही करना, ज़्यादा नहीं करना क्योंकि नसें कमज़ोर हैं, इनको ज़्यादा खींचोगे तो तकलीफ होगी। यहाँ पर ठुड्डी को, ठुड्डी के जस्ट नीचे ये मुट्ठी को बंद करके ऐसे लगाना, ये एक तरीके का लीवर का काम करेगा। और सिर को पीछे से हाथ लगाना, श्वास छोड़ते हुए आगे झुकाना, श्वास भरते हुए आप। अब ये आप स्टे कितनी देर कर सकते हैं? आधा मिनट, एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, कितनी देर आप स्टे कर सकते हैं ये आपके ऊपर निर्भर है। दूसरे हाथ पर जितनी क्षमताएँ हो उतना ही सामान्य श्वास चलता रहेगा, लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। सिर को पीछे से हाथ लगाकर थोड़ा खींचे, खींचेंगे तो गर्दन की नसों में ऐसा खिंचाव आएगा कि उसके अंदर ब्लड सर्कुलेशन चालू हो जाएगा। ये बहुत गजब क्रिया है। उसके बाद में लगभग 15 से 20 मिनट आपको अनुलोम विलोम प्राणायाम करना चाहिए। बाईं नासिका से श्वास लेना और दाईं से छोड़ना, दाईं से लेना, बाईं से छोड़ना। दस दस गिनती बराबर करके इस प्राणायाम का अभ्यास नियमित रूप से करना, आप बहुत अच्छा जो है लाभ प्राप्त कर पाएँगे। ये जो खान पान, ये जो जीवन शैली, ये आपको सुधारनी पड़ेगी और अपनी जो योग क्रियाओं के माध्यम से, हालाँकि सर्वाइकल की और भी बहुत सारी क्रियाएँ हैं और भी बहुत सारे प्रयोग हैं, लेकिन ये कुछ प्रयोग हैं जो आजकल आप कर सकते हैं, कम समय में कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने स्वास्थ्य का लाभ प्राप्त कीजिए। और एक्यूप्रेशर के पॉइंट भी है, अंगूठा जो है वो अंगूठे के जस्ट यहाँ पर आप ये पॉइंट दबाइए इस जगह, थोड़ी देर, दो से तीन मिनट ऐसे दबाया कीजिए और दो से तीन मिनट ये दबाया कीजिए। ये अंगूठे को ऐसा पकड़िए इस तरीके से और ऐसे दबाइए। चलिए, हाथों को आपस में रब करके आंखों के ऊपर लगाकर और आज की सभा हमारी संपन्न होती है। नमस्कार।